आपने अठत्तीस साल दे दिए, आपके हाथों से कई स्टूडेंट्स निकले होंगे जो अच्छे अच्छे मुकाम पे भी पहुँच गए। आपको कैसा फील होता है?
इतना गर्व महसूस होता है कि मैं बता नहीं सकती कि इससे ज़्यादा खुशी मुझे और किसी में नहीं मिलती जितनी मुझे अपने स्टूडेंट्स को ऊँचे ओहदों पे देख के मिलती। मेरे स्टूडेंट्स मेरे घर में आकर रहते थे चार चार पाँच पाँच दिन, और उनको कभी महसूस नहीं हुआ कि वो टीचर के घर हैं, because I started teaching at a very young age, right. तो जब मैंने 22 साल में टीचिंग का प्रोफेशन लिया था तो वो छोटे-छोटे बच्चे मुझे ऐसे लगते थे मेरे छोटे भाई बहन। जो एक टीचर है वो आपके बच्चे का मेंटोर है, वो आपके लिए एक रिसोर्स है, वो आपके बच्चे का एक अच्छा फ्रेंड है, वो एक अच्छा मार्गदर्शक है।
आपने अठत्तीस साल दिए एक, एक ही फील्ड में, एक ही स्कूल में, एक ही स्कूल में।
I started in 1988, so this is 2020 going on, है ना? तो countless students you can say. अभी तो मैं दादी कहलाने लायक, नानी कहलाने लायक हो गई। एजुकेशन इज वन थिंग जिसको कोई चुरा नहीं सकता। आपकी घड़ी, जेवर, फोन सब गुम हो सकता है, लेकिन आपकी जो नॉलेज आपके पास आप गेन कर लोगे वो आपकी कोई नहीं चुरा सकता।
नमस्कार, मैं हूं नीरज ठाकुर और आप देख रहे हैं KRT News. 5 सितंबर को पूरे भारत में teachersday बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन डॉक्टर राधाकृष्णन का बर्थडे जो है, हमारे पहले उपराष्ट्रपति थे, उनके जन्मदिन के दिवस को teachersday के रूप में मनाया जाता है। आज हमारे साथ army school नंगलभूर के मैडम, जिन्होंने 38 साल अपने इसी फील्ड में दे दिए, आज मेरे साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करेंगे कि उनको इतने साल बच्चों को पढ़ाकर और बच्चों के साथ समय व्यतीत कर कर उनको कैसा लगता है। सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूँ।
Thank you Neeraj and thank you KRT News for giving me this chance, जो आज आप मेरे साथ बैठे हैं और मेरा इंटरव्यू के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
मैडम, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपने 38 साल अपने इस फील्ड में दे दिए हैं, तो आपने कभी स्टार्टिंग में ये चीज़ सोची थी कि नहीं मुझे इसी फील्ड में जाना है और टीचिंग करनी है?
ऐसा नहीं था। स्टार्टिंग में मैंने एक्चुअली एयर होस्टेस का इंटरव्यू क्लियर करा था, लेकिन उस समय कुछ हालात ऐसे थे कि दिल्ली जाने के लिए मेरे साथ कोई था नहीं और मैं अकेले जा नहीं पाई। तो फाइनली फिर मुझे अपना डाइवर्ट करना पड़ा अपने आप को। ग्रेजुएशन करा, बीएड करा, फिर टीचिंग लाइन ज्वाइन करा, क्योंकि teachers job is the best job I thought, second option. So then I joined as a teaching profession.
Madam, आपने अठत्तीस साल दे दिए, आपके हाथों से कई स्टूडेंट्स निकले होंगे जो अच्छे अच्छे मुकाम पे भी पहुंच गए हैं। आपको कैसा फील होता है कि जब आपको लगता है पता है कि आपके, आपने जिन बच्चों को पढ़ाया वो आज एक अच्छे मुकाम पे पहुंचे?
बहुत ही अच्छा सवाल है। जब मैं अपने स्टूडेंट्स को देखती हूँ कि इतने अच्छे अच्छे ओहदों पे आज बैठे हुए हैं, इतने अच्छे अच्छे वो जॉब्स कर रहे हैं और हमसे छोटे हैं और हमसे कहीं ऊंचाइयों पे हैं, तो इतना गर्व महसूस होता है कि मैं बता नहीं सकती कि इससे ज़्यादा खुशी मुझे और किसी में नहीं मिलती जितनी मुझे अपने स्टूडेंट्स को ऊंचे ओहदों पे देख के मिलती है।
मैडम, एक चीज़ है कि पहले था कि टीचर्स और स्टूडेंट्स के बीच में एक रिश्ता होता था, तो पहले तो कुछ ऐसा फ्रेंडली रिश्ता भी बोल सकते हैं, कुछ ऐसा, पर आज की जो टेक्नोलॉजी है, आज के जो बच्चे हैं वो टेक्नोलॉजी के साथ चलते हैं, लाइक मोबाइल्स ये वो उसमें, तो क्या वो रिलेशन जो है वो पहले जैसा रिलेशन आज भी बच्चों के साथ टीचर्स कायम कर पाते हैं?
अगेन अ गुड क्वेश्चन। जो पहले रिलेशन था मेरे स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि मुझे इतने वर्ष हो गए हैं पढ़ाते हुए, तो उसमें एक यू नो बहुत बड़ा गैप देख रहा देख रही हूँ मैं। पहले बच्चों का बहुत ही अच्छा एक टीचर्स के साथ रेपुटेशन रहता था, फ्रेंडली रहते थे, हर बात को शेयर करते थे, कहना मानते थे, रिस्पेक्ट देते थे। लेकिन आज ऐसा नहीं है। आज के जो बच्चे हैं उनको महसूस होता है कि टीचर क्या भाई, हम तो टीचर से ज़्यादा जानते हैं, ठीक है पढ़ाएंगे तो ओके, नहीं तो गूगल पे देखेंगे। सो, ऐसे कुछ डिफरेंसेस हैं because of the technologies and because of the social structure. So आज बच्चों का टीचर का बॉन्डिंग इतना स्ट्रांग नहीं है जितना पहले था। ये मेरा अनुभव है, it might be different for others.
Madam, जैसे कि स्टूडेंट्स अगर आपको पुराने स्टूडेंट्स मिल जाते हैं तो क्या वो उसी तरीके से आपके साथ बिहेव करते हैं जैसे पहले थे, या फिर वो भी अपने आप को थोड़ा देखते हैं कि नहीं मैं इस मुकाम पे पहुंच गया हूँ या कुछ ऐसा वैसा, या फिर वो रिस्पेक्ट जो होनी चाहिए वो दिल से होती है?
अरे क्या सवाल है ये। जब मेरे बच्चे मुझे मिलते हैं तो मुझे ऐसे लगता है कि मेरे सारे बेटे और बेटियां मेरे पास आ गए हैं और मेरे घर में खुशियां आ गई हैं। इतने प्यार से मिलते हैं जहां भी मिले, इर्रिस्पेक्टिव वो कमांडेंट है, इर्रिस्पेक्टिव वो कर्नल है, मेजर है, पत्रकार है, अध्यापक है, उस वक्त वो सिर्फ मेरा एक बच्चा है मेरे लिए और ऐसे ही वो मुझसे मिलते हैं और बहुत प्यार का अनुभव होता है।
मैडम, जैसे कि अ, ये मैंने पहले आपसे पूछा कि जैसे टेक्नोलॉजी मोबाइल का चल पड़ा युग है ना, हर कोई बच्चा वेरी मच इंटरेस्टेड कि वो मोबाइल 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 है ना, पेरेंट्स के लिए वो चीज़ जो पहले थे पेरेंट्स, क्या वो पेरेंट्स और आज के पेरेंट्स में कुछ डिफरेंस आपको लगता है?
हाँ, डेफिनेटली कुछ डिफरेंसेस भी हैं, कुछ वैसे भी हैं। कुछ पेरेंट्स ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि मैम हमारा बच्चा जो कर रहा है वो सही कर रहा है, आप थोड़ा इंटरफेयर कम कीजिए, राइट। लेकिन कुछ पेरेंट ऐसे भी हैं जो पुराने सिद्धांतों के हैं कि मैम जो आप पढ़ा रहे हो, जो आप शिक्षा दे रहे हो, उससे बेहतर कोई भी नहीं है। आ, एक बात मैं यहाँ क्लियर कर दूँ आपको कि नॉलेज आप कहीं से भी ले सकते हो, राइट, लेकिन जो विजडम है वो एक टीचर ही दे सकता है। तो अगर इस सिद्धांत को देखें तो कुछ पेरेंट्स विजडम चाहते हैं साथ साथ नॉलेज के, और कुछ कहते हैं नॉलेज ही चाहिए, थोड़ा आप दीजिए, थोड़ा हम देंगे, थोड़ा ये ऑल these technologies ये दे देंगे। तो ये वाला थोड़ा डिफरेंस आजकल देखने में मिल रहा है।
जैसे कि अभी जैसे आपने बताया कि कुछ पेरेंट्स बोलते हैं कि नहीं हमारे बच्चों को पढ़ने दो जैसे भी तरीके से, है ना, तो आपको लगता है कि वो जो पेरेंट्स ये चीज़ बोलते हैं तो उसमें एक टीचर और एक स्टूडेंट का जो रिलेशन था, एक गुरु और शिष्य का, उसकी प्रथा जो थी उसमें कुछ फ़र्क पड़ेगा?
हाँ, ये बॉन्डिंग में थोड़ा फ़र्क तो पड़ रहा है, क्योंकि अगर ऐसा कोई पेरेंट हमारे पास आता है तो डेफिनेटली वो जब घर में भी ऐसी बातचीत करते हैं तो बच्चा सुन रहा होता है, राइट। तो जब वो बच्चा ये बातचीत सुन रहा होता है तो उसके जहन में ये कहीं ना कहीं होता है कि yes teacher is there but not very important. So थोड़ा फ़र्क तो महसूस होता ही है।
तो मैडम टीचर्स के पढ़ाने का कोई लहजा चेंज हुआ है इन अठतीस सालों में?
हाँ हाँ हाँ, बहुत लिहाजा चेंज हुआ है। Earlier we just started with pen and paper, right, books होती थी, नोटबुक होती थी, कर लीजिए। Now we have technologies, you know. अब आप आज के युग में देखें जब कोरोना चल रहा है, then also everything is going on as it was going on earlier. सारी क्लासेस हो रही हैं, वर्चुअल क्लासेस हो रही हैं, राइट। बच्चे प्रोजेक्ट कर रहे हैं, रिटर्न वर्क कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं। और अदरवाइज ऑल्सो कोरोना से पहले भी काफ़ी सारे ऐसी टेक्नोलॉजीज आ गई हैं जो बच्चों के लिए और टीचर्स के लिए बहुत यूज़फुल हैं और उनका इफ़ेक्ट जो है वो देखने को अच्छा मिल रहा है, अकादमिक रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं। डेफिनेटली थोड़ा फ़र्क आया है और हमने भी अपने आप को चेंजेस किया है उसके अकॉर्डिंग।
मीन्स जो पहले था गुरु शिष्य का एक रिश्ता होता था, वो रिश्तों में अभी आप आपका कहने का मतलब कि वो रिश्ता वो वैसा रिश्ता नहीं है।
हाँ नीरज जी, अगर आप देखें तो मेरे जो पुराने स्टूडेंट्स हैं वो आज भी ऐसे मिलते हैं जैसे वो अपनी माँ से मिल रहे हैं, और जो मेरे आज के स्टूडेंट्स हैं, मन होता है तो टीचर की तरफ देख लेते हैं कहीं बाहर हैं तो कभी ऐसे भी करते हैं कि नहीं यार पीछे से मुड़ लेते हैं, आगे टीचर खड़ी है। Don't know उनमें डर है या प्यार की भावना नहीं है या सोशली अटैच नहीं है, कुछ तो फ़र्क है आजकल।
या फिर हम ये बोल सकते हैं कि शायद वो अभी पढ़ रहे हैं और आप उनको टीच कर रहे हो तो शायद उस चीज़ से थोड़ा वो हेजिटेट फील करके निकल जाते होंगे।
आ, नहीं, पढ़ रहे तो पहले भी होते थे बच्चे। अगर मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मेरे पास मेरे स्टूडेंट्स मेरे घर में आकर रहते थे चार चार पाँच पाँच दिन, और उनको कभी महसूस नहीं हुआ कि वो टीचर के घर हैं, because I started teaching at a very young age, right? तो जब मैंने 22 साल में टीचिंग का प्रोफेशन लिया था तो वो छोटे छोटे बच्चे मुझे ऐसे लगते थे मेरे छोटे भाई बहन। तो कभी कभी मैंने किसी को कहना, बेटा मेरे घर चलोगे? हाँ मैम चलेंगे। तो I was also like you know very young, तो मैं बच्चों को अपने साथ लेके आती थी, रखती थी, तो बहुत प्यार था। तो ऐसा नहीं है कि वो वो भी पढ़ते थे तब, राइट? आज भी बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन आज बच्चे के पास बहुत सारी, बहुत यू कैन से बहुत सारी चेंजेस आ गई हैं, बहुत सारे उनके पास ऐसी चीज़ें आ गई हैं कि टीचर उनके you know उसके लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं रहा जितना पुराने ज़माने में हुआ करता था। या
मैडम, एक स्टूडेंट के लिए पढ़ाई के साथ साथ उसको, जैसे कि आप टीचर हो, आप उनको टीच करते हो, तो उसके अलावा भी आप कुछ ऐसा करिकुलर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करते हो बच्चों के ताकि उनका जो फ्यूचर है वो सेफ रहे?
यस, हम टीचिंग के साथ साथ मॉरल वैल्यूज़, काउंसलिंग होती रहती है, बच्चों को समय समय पे बताया जाता है कि किस तरह की फील्ड को आप चुनिए, किस तरह से आप अगर को करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हो तो किस तरह ये यूज़फुल होते हैं आपको in your future. So this is a routine that we are taking all co curricular activities in contact with the children so that वो आगे आने वाले समय में किसी ना किसी फील्ड में अपने आप को रेडी कर सके। तो ये सब हम करा रहे हैं उनको।
मैडम, एक चीज़ मैं और जानना चाहता हूँ कि जो आपके स्टूडेंट्स हैं आपसे पढ़ के गए हैं, वो आज उसी स्कूल में टीच कर रहे हैं जिस स्कूल में वो पढ़ के गए थे, तो उस टाइम आप तो उनके टीचर हैं, तो क्या उस टाइम वो, वो शिष्य और गुरु का नाता रहता है या फिर एक कुलीग का नाता बन जाता है?
आ, ये पॉइंट मेरे बताने से पहले ही आपने मुझे पूछ लिया। सो, बहुत गर्व महसूस होता है। मेरे साथ army school में कम से कम पाँच सात मेरे अपने स्टूडेंट एज ए कुलीग रह चुके हैं और कुछ को फिर गवर्नमेंट जॉब मिल गया। तो मैंने देखा है कि बहुत respect as a teacher, as a colleague नहीं मान रहे वो मुझे, वो मुझे एज ए हाँ एज ए टीचर ले रहे हैं, अपना teacher, not as a school teacher, वो मुझे अपना टीचर, उस ज़माने का टीचर। सो बार बार उनको बोलते हैं कि बेटा you are colleague now, let's be no. अगर आप जैसे जाओगे स्टा, स्टाफ रूम में बैठे हैं तो खड़े हो जाएंगे, आ, कोई बात हो रही है तो पीछे हो जाएंगे। सो बहुत अच्छा महसूस होता है कि रियली फील प्राउड कि बच्चों में जो उस समय के बच्चे थे उनमें ये सब अनुशासन आज भी देखने को मिल रहा है। या
मैडम, पेरेंट्स के लिए कोई मैसेज, जैसे कि आप बता रहे कि पेरेंट्स होते हैं कि बोलते हैं कि आप हमारे बच्चों को प्रेशर नहीं करेंगे, वैसे भी गवर्नमेंट का रूल है कि आप प्रेशर नहीं कर सकते, है ना? तो पेरेंट्स के लिए कोई ऐसा मैसेज, क्योंकि विदाउट प्रेशर अगर हम देखें कि प्रेशर ना करेंगे बच्चे को तो बच्चे तो बिगड़ जाएगा, क्योंकि आज का माहौल ही ऐसा, आज की सोसाइटी ऐसी है ना। तो पेरेंट्स के लिए कोई ऐसा मैसेज कि जो उनका फ्यूचर उनके बच्चों का जो सेव कर सकता है?
देखिए नीरज, पेरेंट्स बच्चों के लिए अच्छा ही सोचते हैं और जो करते हैं वो अच्छा ही करते हैं, लेकिन एक चीज़ जो पेरेंट्स को समझनी चाहिए कि अगर आप अपने बच्चे को स्कूल भेज रहे हैं तो डेफिनेटली उसमें कोई ना कोई कारण है, कोई ना कोई उसमें प्लस पॉइंट है। और जो आप कह रहे हैं कि अनुशासन है वो बना रहता है, और वैसे भी पनिशमेंट तो आजकल कोई देता ही नहीं है, लेकिन टीचर को कभी थोड़ा सा अपनी टोन को चेंज करना पड़ता है कि बच्चा ये भी ना ले लेना कि हमने पढ़ना नहीं है। तो पेरेंट्स को मेरे तरफ से आपके टीवी चैनल के माध्यम से यही रिक्वेस्ट है कि जो एक टीचर है वो आपके बच्चे का मेंटोर है, वो आपके लिए एक रिसोर्स है, वो आपके बच्चे का एक अच्छा फ्रेंड है, वो एक अच्छा मार्गदर्शक है। तो आप कुछ लाइबिलिटीज़ अपनी हटा के ना पेरेंट्स को हटा देना चाहिए अपने आप को उस बीच में से, और टीचर को थोड़ा सा बच्चे को हैंडल करने देना चाहिए। कोई भी टीचर आज के टाइम में, जबकि हर तरफ से पनिशमेंट बैन है, है ना, पिटाई बैन है, ये सबको पता है, और स्पेशली आर्मी स्कूल्स में तो you even can't touch a child with finger also. So लेकिन थोड़ा सा टीचर का इंटरफेरेंस तो चाहिए होता है कि बच्चे तो बच्चे ही होते हैं ना, जैसे चलाओ वो वैसे चलते हैं। Otherwise it depends on teacher also कि आप एक फ्रेंडली माहौल क्रिएट करो और इंटरेस्ट से पढ़ाओ, और बच्चा जब इंटरेस्ट से पढ़ेगा तो माँ बाप भी दौड़े दौड़े उसको स्कूल भेजेंगे, क्योंकि बच्चा सुबह उठते ही बोलेगा नहीं नहीं मेरे पेट में दर्द हो रहा है लेकिन मैं स्कूल जाऊंगा, मेरी मैम आज ये पढ़ाने वाली है, मेरे सर आज ये पढ़ाने वाले हैं। सो ये सारे फैक्टर्स हैं जिसमें पेरेंट्स और टीचर का दोनों का you know cooperation, clubbing, it is very important.
Madam, अ, अभी तक आपने अठत्तीस साल दी है एक, एक ही फील्ड में, एक ही स्कूल में, एक ही स्कूल में, तो, अ, कितने स्टूडेंट्स आपके हाथों से अभी तक निकल चुके हैं?
नीरज, अगर आप स्टूडेंट्स को निकलने की बात करें तो यू कैन जस्ट काउंट कि I started in 1988, so this is 2020 going on, है ना। तो countless students you can say. अभी तो मैं दादी कहलाने लायक, नानी कहलाने लायक हो गई हूँ, क्योंकि मेरे पास मेरे स्टूडेंट्स के आगे बच्चे आ गए हैं और इतना अच्छा लगता है कि जब वो मेरे स्टूडेंट्स पेरेंट मीटिंग में आते हैं और उनका बच्चा कहीं किसी क्लास में पढ़ रहा होता है, लेकिन वो मुझे खोज रहे होते हैं कि मृदु मैम कहाँ है। फिर उनका बच्चा एक दूसरे स्टूडेंट को बता रहा होता है, ये ना, ये मैम है ना जो मेरे पापा की टीचर थी, मेरी मम्मा की टीचर थी, तो बहुत से बच्चे पढ़ा दिए और अब मैं दादी नानी सब लाइक फ्री, लाइक बच्चों को बोला बेटा आपकी नानी लग रही हूँ, आपकी दादी लग रही हूँ। सो बहुत मज़ा आता है और बहुत सारे बच्चे पढ़ा दिए हैं मैंने।
अ, मैडम, कोई ऐसा जो आपके स्टूडेंट्स पढ़ चुके हैं, पहले तो मैं मैसेज उनके लिए कि जो आप, आपके हाथों से निकल चुके स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई, अ, मैसेज आपकी तरफ से इस teachersday के ऊपर।
ओके ओके, जो बच्चे मेरे से पढ़ चुके हैं और जिन्होंने जो कुछ हासिल कर लिया है, सबसे पहले उनके लिए मैसेज ये है कि कभी भी ये मत सोचो कि this is the end of everything, right? Keep flourishing, बढ़ते रहो आगे।
और मेरी शुभकामनाएं उनके साथ ये हैं कि उनका फ्यूचर और अच्छा हो और I want to see them you know achieving more and more, और उनको मैं अच्छी ऊंचाइयों पे देखना चाहती हूँ। और उनके लिए एक ये भी संदेश है कि आप बहुत ही प्यारे प्यारे मेरे बच्चे हो और कुछ पत्रकार हैं, कुछ आर्मी में हैं, कुछ टीचर्स हैं और बहुत सारे you know अच्छे अच्छे जॉब्स कर रहे हैं। तो मैं उनको एक ये संदेश भी देना चाहूँगी कि बेटा जो आपके अच्छे संस्कार थे उन्हीं के कारण जहाँ भी आप हो वहाँ हो। और सेकंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, आजकल देखने को ये मिल रहा है कि अपने पेरेंट्स के साथ बच्चों का तालमेल अच्छा नहीं है। तो मैं अपने बच्चों को स्पेशली आपके टीवी चैनल के माध्यम से, बिकॉज मुझे पता है कि मेरी बात मेरे बच्चे बहुत मानते हैं, तो मैं उनको ये संदेश देना चाहती हूँ कि बेटा जो भी आप आज हो, जहाँ भी आप आज खड़े हो, ये just it is because of your parents, your elders. तो उनका जो रिस्पेक्ट है हमेशा बनाए रखो और इवन सोसाइटी में भी सबके साथ मिलके रहो ताकि आपका मान सम्मान बढ़ता रहे और खुश रहो।
और जो स्टूडेंट्स अभी जो पढ़ रहे हैं आपके साथ कोरोना से ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं घर, घर, घरों से, आप उनके लिए कोई मैसेज?
हाँ, जो मेरे बच्चे अब मुझसे पढ़ रहे हैं कोरोना में, बहुत ही अच्छा पढ़ रहे हैं, दे आर रियली एंजॉइंग। उनके लिए भी एक मैसेज है मेरे पास कि जो भी कर रहे हो, जो भी पढ़ रहे हो बेटा दिल से पढ़ो, राइट। दिल से पढ़ी हुई चीज़ हमेशा याद रहती है, पढ़ने में मज़ा आता है और चिड़चिड़ा नहीं होनी चाहिए। जितना चिड़चिड़ करोगे उतना पढ़ने का मन नहीं करेगा। कभी-कभी ऐसे मॉर्निंग में जब मेरी क्लास लगती है first period at around eight A M होता है, तो जब मैं अटेंडेंस चेक करती हूँ तो मैं बोलती हूँ, अ, six students have not join the class, तो मुझे लिखना पड़ता है, अगेन दे ज्वाइन। तो कभी-कभी जब उनका क्लिपिंग खोल के देखो तो they feel at home now days. तो कोई चाय पी रहा होता है, तो कोई बिस्तर पे बैठा होता है, तो ये थोड़ी सी लाइबिलिटीज़ उनके साथ भी थोड़ा सा कंफर्ट लेवल में वो पढ़ रहे हैं। तो मैं उनको ये संदेश देना चाहती हूँ कि बेटा कोरोना आज नहीं तो कल ख़त्म होना है, जंग जारी है और इस बीच हमने अपनी पढ़ाई को कोई भी नुकसान नहीं होने दिया। तो इसी तरह आप अच्छी तरह पढ़ते रहो और अपने डाउट्स टीचर के साथ क्लियर करते रहो, अपनी रूटीन में रहो, जिस तरह स्कूल आते हो उसी तरह पढ़ो, प्ले इन द इवनिंग, लेकिन घर में रहे, सेफ रहो, सारी सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स हैं उनको फॉलो करो, लेकिन अपनी पढ़ाई को बिल्कुल भी आप, आ, कोई इफ़ेक्ट ना होने दो, ताकि, आ, आने वाले समय में चार या छः महीने में जब वो वापस स्कूल आते हैं तो वो उसी तरह स्कूल में आते हैं जिस तरह हमने उनको छोड़ा था। सो, उनके लिए ये मैसेज यही है। एक और मैसेज है मेरे प्यारे बच्चों के लिए कि बेटा एजुकेशन इज़ वन थिंग जिसको कोई चुरा नहीं सकता। आपकी घड़ी, जेवर, फ़ोन सब गुम हो सकता है, लेकिन आपकी जो नॉलेज आपके पास आप गेन कर लोगे वो आपकी कोई नहीं चुरा सकता। तो इस नॉलेज के रूपी गहने को ना उसको संभाल के रखो और उसमें आप लगातार कीप ऑन एडिंग।
so that your future becomes better. ये मेरे अभी वाले बच्चों के लिए संदेश है जो अब पढ़ रहे हैं, राइट? या
मैडम, आज teachersday है और आप एक खुद टीचर्स हैं, गुरु हैं आप एक, तो आप इस दिवस के, इस दिवस को लेके, teachersday को लेके कोई स्पेशल कुछ लाइनें आप अपने बच्चों को, उनके पेरेंट्स को या समाज को कुछ बोलना चाहेंगे?
कवि तो मैं नहीं हूँ, लेखिका भी मैं नहीं हूँ, लेकिन मैं इस teachersday पे सबसे पहले मैं अपने गुरुओं को याद करना चाहती हूँ जिनकी वजह से आज मैं यहाँ पे हूँ। मैं उनको बहुत बहुत थैंक्स, धन्यवाद कहना चाहूँगी और happy teachers day कहना चाहूँगी। This is for my teachers, right? And afterwards now I wish a very very happy Teachers Day for all the teachers across the globe. A very special wishes on this day. और मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि अच्छे टीचर्स बनिए, बच्चों के साथ प्यार से रहिए। You are not a teacher, actually you are a mentor, you are everything for a child. So अगर एक अच्छा टीचर एक बच्चे को मिल जाएगा तो बच्चे की ज़िंदगी संवर जाएगी। So I wish a very happy Teachers Day, because अगर बच्चे हैं तो टीचर्स हैं, ऑल राइट? अगर बच्चे नहीं होंगे तो टीचर्स नहीं होंगे। तो हमें एक अच्छे टीचर बनना है और बनेंगे। Thank you so much. और आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से मैं थोड़ा ये भी बताना चाहती हूँ कि I am a social worker also. मेरे अपने इलाके में मैं बहुत सारे लोगों के काम समय समय पर करवाती हूँ, चाहे वो राजनीतिक, यू नो, पॉलिटिकल एरिया से हो, सोशल एरिया से हो या पब्लिक डीलिंग हो। सो काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्सेज मिलते हैं। I am really very happy. Thank you very much. Thank you for being with me.
Thank you ma'am, thank you so much. ये तो थे मृदु डोगरा, जिन्होंने अठतीस साल अप, अपने जो है वो army school नंगलपुर को दे दिए और स्टार्टिंग से इन्होंने इसी स्कूल में ज्वाइन किया था और आज तक इसी स्कूल में वो टीच कर रहे हैं। इनके हाथों से हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स जो थे वो आज एक अच्छे मुकाम पे पहुंचे हैं। मेरी तरफ से भी मेरे अपने टीचर्स को, मेरे अपने गुरुओं को और पूरे समाज के जितने भी स्कूल्स के टीचर्स हैं सबको मेरी तरफ से भी happy teachers day. मैं नीरज ठाकुर, कैमरामैन विपिन के साथ KRT News pathankot.